कि पर्षेज में को आगल जाल जाने समस्कार सभी मित्रों पर्षेज में आपसर ना गाल्यवा है जॉँजा इस घुरन ले चानी में अपवर berries को बताना चाहूंगा, कि मेरे किताब बदलते दौर से मैं कविता पढ़ने जा रहा हूं। आपको अपने पास रखता हूँ, कि मेरी लेखनी को तुम, मेरी लेखनी को तुम अपनी आवाज समझो, मेरी कलपनाओ को तुम अपनी यादे समझो, मेरे सब्दों को तुम अपनी आत्मा समझो, मेरी कलम को तुम अपनी सांसे समझो, इस बदलते मौसमों को तुम अपना मि अब आपको मैं अपनी कविता सुनाने जा रहा हूं, जिसमें आपको मैं चाहता हूं कि आपका योगदान रहे, क्योंकि आप जो एक फ्लेस बैक से जा करके हम दुबारा से प्रेजेंट में आएंगे, और ये हम दो से तीन मिनट के अंदर ही आएंगे, क्योंकि कविता इतनी खूबसूरत थे, वो दौर भी कितने खूबसूरत थे जब हम बच्चे हुआ करते थे, दिल के साफ सुत्रे थे, दुस्मनी की जगा सिर्फ कटी हुआ करते थे, जिंदगी की परवा नहीं करते थे, जिंदगी की परवा नहीं करते थे, मस्त होकर रहते थे, बारिस में भी लिगा करते थे, खूब खेला करते थे, दिल के भी सच्चे थे क्यूंकि हम तो बच्चे थे. ये आपको मैंने वो दौर याद ला दिया, अब उसको छोड़के हम इस दौर में आते हैं, जिसमें हम अभी जी रहे हैं, आप सभी और मैं सभी. दौर बदलने के साथ ही अंदर का सैला बिगड गया और देखते ही देखते कब ये बच्चा बड़ा हो गया अब कटी की जगा दुस्मनी जगा ले गई अब बारिस से भीगने पर जिन्दगी बेरंग हो गई नादानी की जगा समझने जगा बना ली और ये कवीता उसी बच्चपन की याद दिला गई दन्यवाद आप सभी का समय का अभाव है इसलिए मैं ज्यादा समय नहीं लेना चारा बस मैं यह बोलूँगा कि कि मैं जो हूँ अपनी लेखनी से लोग को लोग के दिलों को चूने का परियास करता हूं तो साथ आपके दिलों को चूपा है थोड़ा बहुत तो इसलिए धन्यवाद